Hello friends, welcome back. आज हम जिस रिज़ल्ट को आप लोगों के सामने लेके आए हैं, आज हम uh, प्रवक्ता हिंदी 2016 के रिज़ल्ट का कट ऑफ आप लोगों को बताएंगे, पीजीटी हिंदी का। और ये जो कट ऑफ बताने का जो मेरा आधार है वो पीजीटी 2011 के रिज़ल्ट पे है, ठीक है। तो वीडियो आगे बढ़े तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि पीजीटी हिंदी का कट ऑफ बहुत ज़्यादा है 2011 का। अभी मैंने रिसेंटली जो है पीजीटी संस्कृत का जो कटऑफ बताया है, जो ऊपर आप आई बटन में आप इसको जो है देख सकते हैं। पीजीटी संस्कृत की अपेक्षा पीजीटी हिंदी का कटऑफ बहुत ज़्यादा है। उसका कारण क्या है ये तो हम बता नहीं सकते आपको, लेकिन आ, बस कटऑफ आपको बताएंगे 2016 का, ठीक है। क्या इस बार 2016 का कटऑफ हो सकता है प्रवक्ता हिंदी का। और सीटों की जो अनियमितता है, देखिए ये रिजल्ट लाया गया है एक आठ दो हज़ार अट्ठारह को, ठीक है। और इसका रिमाइंडर पैनल भी दिखाएंगे आपको। रिमाइंडर पैनल मैं बता चुका हूँ आपको कि रिमाइंडर पैनल क्या होता है कि जो लड़के, जो लोग बाद में ज्वाइन नहीं करते हैं कॉलेज को, तो कॉलेज को नहीं ज्वाइन करने के बाद उनके नीचे की मेरिट के लड़कों को जो है ज्वाइन कराया जाता है। ये भी आप जो है वीडियो ऊपर आई बटन से जो है देख सकते हैं। और मैं आप लोगों को बस इतना ही कहूँगा कि मैं बहुत मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियो बता बनाता हूँ। और जो है सीटों की जो अनियमितता है, ठीक है, वो अभी भी बरकरार है हिंदी में, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कट ऑफ का कोई प्रावधान इन्होंने दिया नहीं है, कोई इस, अलग से इन्होंने कट ऑफ का डायरेक्ट प्रावधान दे दिया हो। इसको आपको हम प्रावधान इसमें आपको डायरेक्ट बताएंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि पहले आप सीटों को देख लीजिए, ठीक, इन्होंने किस तरह से गलतियां की हैं। जनरल की आप देख सकते हैं 19 लड़कों को क्वालिफाई करवाया गया है और रिटर्न मार्क्स मिनिमम 400 है, ठीक है। इसमें डायरेक्ट रिटर्न मार्क्स दिया हुआ है, टोटल मार्क्स इधर है 448, तो मुझे 40 नंबर घटाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें डायरेक्ट हम रिटर्न मार्क्स दे सकते हैं। लास्ट लड़का चालीस पॉइंट चार चार फोर हंड्रेड पॉइंट टू है, ठीक है। तो इसमें देखिए 19 लड़कों को इन्होंने क्वालिफाई किया है, ठीक। और ऐसे जनरल में आप जनरल के बालिका वर्ग में देखेंगे तो दो लड़कियों को, फिर बालक वर्ग में ओबीसी को देखेंगे तो 13 लड़कों को, ठीक है। तो 19 लड़के और 13 लड़के, ठीक। आप अभी सीट देखिए इनका कि किस तरह से जो है इसमें भी उटपटांग काम किए हैं। हिंदी में देख लीजिए, ये 2011 की विज्ञप्ति है, तो हिंदी में 21 पद है, जिसमें इन्होंने 19 पे रिजल्ट लाया है, लाए हैं लोग। चलिए हम मान लेते हैं कि बीएससी के सर्वे में दो सीटें कम हुई होंगी, लेकिन ओबीसी की 9 सीटें यहाँ दिखा रहा है, ठीक है। और इन्होंने यहाँ पे तेरह सीटें का, तेरह सीटों का रिजल्ट लाया है, लाए हैं ये लोग। अब ये लोग किस बेस पे लोग ऐसा करते हैं अब ये लोग तो यही जान सकते हैं। देखिए तेरह सीटों पे इन्होंने लाए, लाए हैं लोग रिजल्ट। अगर हम ये भी मान लेते हैं कि नौ सीटों में से नौ सीटों पे लाए हैं और चार सीटें इन्होंने एक्स्ट्रा दिया है कि चार लड़के एक्स्ट्रा दे देते हैं, तो यहाँ पे भी इनको जनरल में भी ऐसा करना चाहिए था। एक तो इक्कीस सीट है और उन्नीस सीटों का रिजल्ट लाए हैं, तो इसका मतलब इस पर पंद्रह सीटों का रिजल्ट लाए हैं, तीन चार लड़कों का एक्स्ट्रा दिए हुए हैं। तो इनके रिजल्ट में काफ़ी अनियमितताएँ हैं, ठीक है। और आप एक चीज़ देख लीजिएगा कि ये जनरल, ठीक है, कट ऑफ मैं आपको बता दूंगा। कटऑफ आप रिलैक्स होके चिल होके पहले इनके जो है डेटा को आप लोग देखिए। उन्नीस, ठीक है। अब रिमाइंडर पैनल का रिजल्ट जो आएगा, मैं आपको रिमाइंडर पैनल का भी रिजल्ट दिखाता हूँ, वो बीस से आएगा, याद रखिएगा। जनरल का उन्नीस याद रखिएगा, देखिए यहाँ देख लीजिए उन्नीस, और बालिका वर्ग में जनरल का दो देख लीजिए तो रिमाइंडर पैनल में वो तीन से आएगा, ठीक है। ओबीसी में जो है तेरह यहाँ पे लड़कों का लिस्ट दिया हुआ है, तो रिमाइंडर पैनल में चौदह से आएगा, ठीक है। तो देख लीजिए ओबीसी का बालक वर्ग में तीन सौ छियानवे कटऑफ है रिटर्न में। तो देखिए इसमें एक्चुअल में टोटल लिखा हुआ है, इसमें चालीस घटाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम यहाँ टोटल मार्क्स इधर से लेंगे तब यहाँ से चालीस घटाएंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे टोटल मार्क्स दिया हुआ है। ओबीसी में बालिका वर्ग की एक सीट थी तो एक ही रिजल्ट दिया गया है, और एससी की जो है बालक वर्ग में आप देख सकते हैं यहाँ बारह लोगों का रिजल्ट दिया गया है, जबकि जो है हिंदी में एग्जैक्ट बारह की सीटें हैं। तो कहीं पे इन्होंने एकदम समान दिया है, इन्होंने एससी की सीट से खिलवाड़ नहीं किया है, सीटों का खिलवाड़ किया है सिर्फ जनरल और ओबीसी का। बालिका वर्ग के भी सीटों से कम खिलवाड़ किया गया है, इन्होंने ज़्यादा ज़्यादा खिलवाड़ जो है आ, हिंदी से तो बालक वर्ग के सामान्य और ओबीसी वर्ग में किया है, ठीक है। तो एक बार आप रिमाइंडर पैनल को देख लीजिए, हम रिमाइंडर पैनल आपको दिखा देते हैं। रिमाइंडर पैनल का रिजल्ट चा आठ चार अप्रैल को आया था, ठीक है। ये रिमाइंडर पैनल में देखिए जनरल की जो रिमाइंडर पैनल की लिस्ट है वो देख लीजिए आप, बीस से सीरियल नंबर बीस से स्टार्ट हुई है, ठीक है। रिमाइंडर पैनल मैं ऊपर आई बटन में मैं दे देता हूँ आप लोगों को, और इतना आप लोग हमेशा याद रखिएगा कि ऊपर आई बटन से आप देख सकते हैं उसको क्लिक करके। और मैं हमेशा बताया हूँ आप लोगों को कि रिमाइंडर पैनल वो होता है कि जब लड़के ज्वाइन नहीं करते हैं संस्थानों को तो उसके बाद जो है जो सीटें बचती हैं उसके लिए उसके नीचे के रिजल्ट, उसके नीचे के कट ऑफ के लड़कों को लाया जाता है। देखिए बीस नंबर का सीरियल नंबर धर्म विजय सिंह जनरल, इनका जो है कट ऑफ चार सौ सैंतालीस है, तो चार सौ सैंतालीस टोटल है, याद रखिएगा, ठीक है। आप वहाँ पे देख लीजिएगा चार सौ सैंतालीस जो है यहाँ पे टोटल दिखाया गया है, तो इसमें जब आप घटाएंगे, मैं आपको अभी वहाँ दिखाता हूँ, तो ये रिमाइंडर पैनल का रिजल्ट है। ओबीसी में देखिए, अच्छा आ, देख लीजिए यहाँ पे वहाँ तेरह तक था, बालक वर्ग में ओबीसी में तेरह तक था, तो यहाँ चौदह पंद्रह लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ वहाँ पे एससी भी याद रखिएगा आप लोग, बारह लड़कों का सिलेक्शन था, तो देख लीजिए यहाँ से तेरह चौदह पंद्रह लिखा हुआ है सीरियल नंबर में, ठीक है। तो इनका कटऑफ दिया है, कटऑफ मैं आपको बता देता हूँ, आप विज्ञापन में अनियमितताओं को देख लीजिए। लेकिन हाँ एक बात है, संस्कृत की अपेक्षा हिंदी का कटऑफ बहुत हाई है, ठीक है। तो अब आइए हम लोग कटऑफ देख लेते हैं। कटऑफ देखने से पहले आप लोग सीटें देख लीजिए, इस बार सीटें कितनी हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि हिंदी में जो सामान्य वर्ग में इन्होंने तेरह सीटों को दिखाया है, वो इस बार जो है बालक वर्ग में, बालक वर्ग के सामान्य में जो 2011 में तेरह सीटों पर ये रिजल्ट लाए हैं, इस बार अठहत्तर सीटें हैं, ठीक है, सॉरी सॉरी संतानवे सीटें हैं, ठीक। और ओबीसी की जो है बयालीस सीटें हैं, सॉरी बालक वर्ग में 2011 में 19 सीटों पर लोग रिजल्ट लाए हैं, जो इस बार संतानवे सीटें हैं। ओबीसी में जो तेरह क्या कहते हैं सीटों पर रिजल्ट लाए हैं, इस बार बयालीस सीटें हैं। एससी की इन्होंने बारह सीटों पर रिजल्ट लाए हैं लोग अभी 2011 में, इस बार तैंतीस सीटें हैं। सीटों को आप लोग देख लीजिए, संतानवे बयालीस तैंतीस। एस टी की दो सीटें हैं। महिला में देख लीजिए, महिला में दो सीटों पर रिजल्ट लाए थे लोग, सामान्य की दो, ओबीसी की एक और एससी की एक। तो इस बार सामान्य की अट्ठारह हुई है, एक से अट्ठारह, ओबीसी की एक से सात, अरे सॉरी सामान्य की दो से अट्ठारह, पिछड़ी की एक से सात और एससी की एक से चार, ठीक है। और आप एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, कट ऑफ देख लीजिए आप लोग। कट ऑफ देख लीजिए, चार सौ गया है जनरल का, बालक वर्ग में चार सौ गया है जनरल का विदाउट वाइवा, इसमें घटाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड कर दीजिए। आप देखिए थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करना है या किसी और अंक से डिवाइड करना है, ये आप देख लीजिएगा, क्योंकि उस समय हो सकता है कुछ क्वेश्चन को यदि गलत किया होगा आयोग तो आप उसी हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। मैं जनरली सामान्यता लेके चल रहा हूँ, तो चार सौ से जब डिवाइड करेंगे तो आपको एक सौ सत्रह पॉइंट समथिंग आएगा, मतलब एक सौ अट्ठारह क्वेश्चन कट ऑफ गया है, ठीक है। तो एक सौ अट्ठारह क्वेश्चन कट ऑफ गया है उन्नीस सीटों के लिए। इस बार संतानवे सीटें हैं, तो मेरा कट ऑफ दो हज़ार सोलह का नोट कर लीजिए आप लोग, एक सौ नौ क्वेश्चन होगा, एक सौ नौ क्वेश्चन, एक सौ आठ क्वेश्चन, इससे जो है नीचे मेरिट नहीं जाएगी बालक वर्ग में सामान्य में। अब आइए जो है ये बालिका वर्ग का है, बताते हैं आपको। ये ओबीसी वर्ग की लास्ट है टोटल, देख लीजिए तीन सौ छियानवे, इसको थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे आप तो एक सौ एक सौ सत्रह क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तेरह सीटों पे इन्होंने रिजल्ट दिया था दो हज़ार ग्यारह में, इस बार बयालीस सीटों पे रिजल्ट है दो हज़ार सोलह में। एक सौ सत्रह कट ऑफ है दो हज़ार ग्यारह का, एक सौ आठ कट ऑफ जाएगा, ओबीसी का 2016 में 107 क्वेश्चन, 108 क्वेश्चन, ठीक है। अब आइए आप लोग एससी देख लीजिए। एससी बालक वर्ग 378 है, लास्ट लड़के का, बारहवें लड़के का। 378 को जब आप 3.4 से डिवाइड करेंगे तो आपको 111 क्वेश्चन मिलेगा। <clears throat> सॉरी, 111 क्वेश्चन 12 सीटों पे रिजल्ट है। 12 सीटों का रिजल्ट ये लोग लाए हैं 111 क्वेश्चन। इस बार 33 सीटों का रिजल्ट है 2016 में, तो ये कट ऑफ 100 क्वेश्चन आएगा एससी का। बालक वर्ग का मैं कट ऑफ फिर से रिवाइज कर देता हूँ। जनरल का बालक वर्ग में जनरल का 2016 का नया कट ऑफ 108 क्वेश्चन, 109 क्वेश्चन। ओबीसी का बालक वर्ग में 2016 का नया कट ऑफ 107 क्वेश्चन, 108 क्वेश्चन। और एससी का, ठीक है, नया कट ऑफ 2016 का, ठीक है, 100 क्वेश्चन। 100 क्वेश्चन से नीचे एससी का कट ऑफ नहीं जाएगा प्रवक्ता का, प्रवक्ता हिंदी का। अब आइए बालिका वर्ग को देख लेते हैं हम लोग। बालिका वर्ग में मात्र दो सीटें थी, जो इस बार सीटों के लोग बढ़ा के 18 किए हैं, ठीक है। उसमें 400 ही कट ऑफ है एज यूजुअल, उतना ही कट ऑफ है जितना ओबीसी का कट ऑफ रहा है, अरे जनरल का कट ऑफ रहा है, तो इनका भी 118 ही गया है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं कि अगर इस बार जो है, मैं बार बार कहता हूँ कि अगर लड़कियों का कट ऑफ ज़्यादा है बन रहा है तो उनको बालक वर्ग में भेजना चाहिए। वो उस बहस, उस पर बहस का कारण ही नहीं, छोड़ दीजिए उसको आप लोग, ये मामला न्यायालय में जाएगा। और <clears throat> सॉरी, इसको डिवाइड करेंगे आप, 118 क्वेश्चन कट ऑफ वहीं जाएगा। दो सीटों पर रिजल्ट लाए थे 2011 में, 18 सीटों का इस बार रिजल्ट है 2018 में, ठीक है। 108 कट ऑफ जाएगा इस बार 2016 का, ठीक है। 2016 का 108 कट ऑफ जाएगा बालिका जनरल वर्ग में। बालिका ओबीसी वर्ग में आप देख लीजिए, मैं दिखा देता हूँ आपको, एक सीट पे मात्र रिजल्ट है तीन सौ तिरानवे है। तीन सौ तिरानवे को थ्री पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो 110 क्वेश्चन आएगा। एक सीट पे रिजल्ट लाए थे लोग 2011 में, सात सीटों का रिजल्ट है इस बार, तो ये कट ऑफ 106 जाएगा लगभग, 105 106। और एससी का आप ऐसे निकालेंगे तो आपको जो है एक सौ आठ क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। एक सीटों का रिजल्ट है, 108 क्वेश्चन मिलेगा एससी का, बालिका वर्ग में एससी का कटऑफ 2011 का। चार सीटों पर इस बार रिजल्ट आएगा और 103 कटऑफ रहेगा, ठीक है। तो बालिका वर्ग में मैं कटऑफ एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। जनरल में कटऑफ 108 रहेगा बालिका वर्ग जनरल में। बालिका वर्ग ओबीसी में कटऑफ 105 106 रहेगा और बालिका वर्ग एससी में ये कटऑफ एक सौ तीन रहेगा, ठीक है। तो आपको मैंने कटअप बता दिया। और काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर जो है पीजीटी इंग्लिश, पीजीटी इकोनॉमिक्स, तो मैं सबका रिजल्ट आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन प्रवक्ता हिंदी का कटऑफ थोड़ा ज़्यादा जाएगा, इस बात को आप लोग जो है थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और आयोग हर पेपर के रिजल्ट बनाने में अनियमितता ला रहा है। अगर कोई भी इस पक्ष में कोई बात कहना हो कि देखिए कोई सात साल में भर्ती कराओगे आप तो आपके पास डेटा क्या है? आप आज के ज़माने में सात साल में लोग अपने बच्चे को नहीं पहचान रहे हैं। बच्चा छोटा होता है, उसको सात साल के बाद अपने पिता के सामने लाया जाए तो सात साल में इतना बड़ा हो जाएगा आठ साल में कि वो बाप अपने बेटे को नहीं पहचान सकता। ये आयोग अपने निकाली हुई विज्ञप्तियों की सीटों को कैसे पहचानेगा? ठीक है, तो आप लोग कुछ ऐसा करिए, ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड करिए ताकि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की जो भर्तियाँ हो रही हैं वो फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो, ईमानदारी से हो। ठीक है, भर्तियाँ जितना लेट होंगी, मैंने आपको अभी संस्कृत के ही कटम में दिखाया था कि कितने लड़के जो है एब्सेंट थे, इसमें भी इन्होंने एब्सेंट होंगे लेकिन उन्होंने पूरी लिस्ट दिखाई नहीं है। जो डेटा है आप लोगों के सामने वहीं बस दिखाया गया है। तो हम बस आप लोगों के यही कहेंगे कि ये जो वीडियो है मैं आप लोगों के लिए बनाता हूँ, आप लोगों के लिए सहूलियत के लिए बनाता हूँ। यदि वीडियो मेरा पसंद आए तो मैं आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट करूँगा कि लाइक की बटन दबा दीजिए, क्योंकि आप लोगों के लाइक करने से मुझे अंदर से जो है मोटिवेशन मिलता है। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जो नया वीडियो बनाता हूँ, मैं डेली एक वीडियो आपको एक रियल का कटअप बताता हूँ, बहुत सोच समझ के, बहुत ही डेटा डेटा को अलग अलग डेटा को कलेक्ट करके। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो भी अगर आप इस वीडियो में कोई कमी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। और जो भी और सब्जेक्टों को जो कट ऑफ है, लेकिन अब देखिए मैं प्रवक्ता की सीरीज चला रहा हूँ, ठीक है। आज प्रवक्ता की सीरीज का दूसरा सीरीज है। संस्कृत का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, हिंदी का आज बता रहा हूँ। मैं अब प्रवक्ता के जो है कट ऑफ बताऊँगा, ठीक है। Thank you.